नमस्कार। क्या सच में भगवान सोते हैं? वर्षा काल शुरू हो चुका है, चार महीने तक वर्षा ऋतु चलेगी। इसको chaturmas भी कहा जाता है और कहा जाता है कि इन चार महीनों में भगवान सो जाते हैं। शास्त्र कहते हैं कि आषाढ़ माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी को देवशयनी एकादशी भी कहा जाता है। इस दिन से भगवान श्री हरि विष्णु सो जाते हैं और chaturmas शुरू हो जाता है। इन चार माह में कोई भी शादी, कोई भी गृह प्रवेश, कोई भी मुंडन और कोई भी नया बिजनेस स्टार्ट नहीं किया जाता है। कहते हैं कि देव सो जाते हैं। तो सवाल यह है कि क्या सच में भगवान सोते हैं? इसके बारे में आज अपन बात करेंगे। तो एक बात मैं आपको बता दूं कि प्रभु कभी सोते नहीं हैं, श्री हरि विष्णु कभी सोते नहीं हैं। यह तो लोगों ने धर्म के अनुसार कुछ बातें जोड़ दी। इसके पीछे वास्तविक फैक्ट क्या है मैं अभी आपको बताऊंगा। अगर भगवान श्री हरि विष्णु सो गए तो इस सृष्टि का संचालन कौन करेगा? यह सृष्टि तो तहस नहस हो जाएगी। इसलिए श्री हरि विष्णु कभी सोते नहीं है। तो फिर क्यों कहा जाता है कि देव सो जाते हैं? इन चार महीनों में देव सोने का यह कारण कहा जाता है। गीता में कहा गया है, या निशा सर्वभूतानाम तस्या जागृति संयम। इसमें कहा गया कि जो योगी होता है ना, वह योगी कभी निद्रा में नहीं रहता है। जब सारा संसार सो जाता है लेकिन फिर भी योगी जागता रहता है। और किसके साथ जागता रहता है? संयम के साथ में। गीता में यह संयम वर्ड आया है इस वक्त। इस संयम वर्ड से यह है कि आपको इन चार महीनों में संयमित जीवन जीना है। और वो चार महीनों में संयमित जीवन क्या जीना है ये देखिए आप। चार महीने वर्षा काल के होते हैं और इसमें नए नए जीव जंतु पैदा होते हैं। अगर आप गृह निर्माण कार्य करोगे, अगर आप शादी करोगे, मुंडन करोगे या कोई भी आप और भी कोई कार्य करोगे तो छोटे छोटे जीव जंतु मरेंगे। तो इस कारण से कहा जाता है कि इस चार महीनों में कोई भी नया काम, गृह कार्य, मुंडन, विवाह आदि नहीं किए जाते हैं। इन चार महीनों में तप किया जाता है, पूजा की जाती है और सिद्धि प्राप्ति के लिए आप लोग इसमें तप करते हैं। इन चार महीनों में, इन चार महीनों में सूर्य का तेज कम हो जाता है। इन चार महीनों में चंद्र का भी तेज कम हो जाता है। इन चार महीनों में कहा जाता है कि संयमित जीवन जीना चाहिए। आपको तला भुना नहीं खाना चाहिए, आपको दूध दही का सेवन नहीं करना चाहिए और आपको एक वक्त का भोजन इस चार माह में करना चाहिए। कहते हैं ना कि यह करने से आपका शरीर वज्र के समान होता है और आपके शरीर में जो भी कोई बीमारी है ना वो खत्म हो जाती है।
इसलिए भगवान श्री हरि विष्णु इस चार महीने में संयमित जीवन जीने के लिए कहते हैं। इसीलिए कहते हैं कि इन चार महीनों में कभी मांगलिक कार्य और कोई नया कार्य नहीं किया करना चाहिए। और यह भी कहा जाता है कि इन चार महीनों में शिवगण जागृत रहते हैं। भगवान शिव का विशेष प्रभाव रहता है इन चार महीनों में। भगवान शिव की विशेष कृपा रहती है इस सृष्टि पर। तो इस कारण से chaturmas में कोई मांगलिक कार्य और कोई भी नया कार्य नहीं किया जाता है। लेकिन यह कहना कि देव सो जाते हैं गलत है। भगवान श्री हरि विष्णु कभी सोते नहीं हैं, वो अपनी योग निद्रा में रहते हैं और वो हमेशा योग में जागते रहते हैं। जब सारी सृष्टि सोती रहती है ना, तो भगवान श्री हरि विष्णु जागते रहते हैं, वो कभी सोते नहीं हैं।